केंद्रिय वित्यमंत्री निर्मला सितारमन ने साल 2022 तेईस में केंद्रिय बजेट के अंदर देश के आजादी के 75 साल पूरे हुने पर देश के 75 जिलो में 75 डिजिटल बैंकिंग एकम शुरू करने की घुषना की थी जिसके तहट बडोदा शहर में आज डिजिटल की शुरूआत हुई बैंको बरोडा के डिजिटल बैंकिंग जो सेंटर है उसकी शुरूआत आज फते गंज विस्तार में की गई और इसकी शुरूआत खासतोर पर बडोदा के सांसद रंजन बेन भट की उपस्तिती में की गई आपको बता दे कि आजादी के अमरूत के तहत डिजिटल बैंकिंग के 75 सेंटरों की स्तापना पूरे देश में की जा रही है तब आज जब बरोडा शहर में बैंको बरोडा के डिजिटल बैंकिंग सेंटर की शुरूआत हुई तो इसके जरीए अब आम जनता को बैंकिंग की विभिन योजना समयत अपने खातों से जुड़ी सभी सुविधाएं डिजिटल तरीके से 24 घंटे मिल पाएंगी आपको बता दे कि इस मौके पर खास तोर पर बैंक ओफ बरोडा के भी कई बड़े अधिकारी वहाँ पर मौजूद रहे थे और साथी में बरोडा के मेर राजिकक्षा के मंतरी समयत सांसद और क पस्तिती में ये डिजिटल बैंकिंग सेंटर की शुरुवात करवाई गए थी फतेगंज विस्तार में इसकी शुरुवात हुई है और गुजरात के आठ जिलो में और आठ डिजिटल बैंकिंग सेंटर भी बैंको बरोडा आने वाले दिनों में शुरू करने जा रहा है गहटन करवा मावियू चे आधनिया वड़ा प्रधान नरेंद्र भाई मोदी जी हमेशा देश वासियों ने बैंकिंग साथे जुडवानू काम करियू जनदन योजना द्वारा अने त्यार पची देश वासि पोते आ डिजीतल साथे पन जोडाई आ भाव हमेशा वड़ा प बैंकोप बरोडा ये बडोधरा नी बैंकोप बरोडा छे अने एम नहीं पन आजे बे ब्रांच बडोधरा अने सेलवा सा आप बे बैंकोप बरोडा ये पन डिजीटल बैंकिंग करू छे तो घुजरात मा चार स्थानों पर डिजीटल बैंकिंग नी व्यवस्था करवा मा अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ आसान बी आरजी न्यूज आपके मोबाईल स्क्रीन पर आज ही बी आरजी न्यूज की मोबाईल एब गूगल प्ले स्टोर और एप स्टोर से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुडे रहें